हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है जंग। उसके अंतर मन में हमेशा जंग छिड़ी रहती कि हम गरीब हैं तो क्या कोई हमारा अपना सम्मान नहीं है। अमीर लोगों को हमेशा गरीब लोग चोर ही क्यों नज़र आते हैं। अरे जब हम लोगों को किसी भी कार्यक्रमों में बुलाने से शर्मिंदगी महसूस होती है तो फिर बुलाते ही क्यों। पुष्पा के मन ही मन में एक जंग चल रही थी। दरअसल पुष्पा के पति राजेश एक छोटी सी परचून की दुकान करके अपना जीवन यापन करते हैं। साथ में ही पुष्पा भी सिलाई का काम करके घर के खर्चे लायक पैसे तो कमा ही लेती है। पुष्पा के मायके में माँ पिता तो थे नहीं, दो भाई व भाभी थी। एक भाई की शादी हो चुकी थी, दूसरे भाई की शादी होने वाली थी। पुष्पा की भाभी रागिनी अपनी बहनों को ज़्यादा तवज्जो देती थी, ननद को नहीं। पुष्पा को अपने मायके ना जाए हुए कभी कभी साल साल भर हो जाता था। वह इंतज़ार करती रहती थी कि काश कभी तो झूठे मुँह से ही फ़ोन करके भाभी कह दें कि दीदी कब आ रही हो मायके। लेकिन पुष्पा की उम्मीदों पर पानी फिर जाता और उसका इंतज़ार सिर्फ इंतज़ार बनकर रह जाता। एक दिन पुष्पा के भाई मनोज का फ़ोन आया कि दीदी आपको शादी में ज़रूर से ज़रूर आना है। पुष्पा के मायके में दो महीने पहले छोटे भाई की शादी थी। छोटे भाई की शादी में पुष्पा और उसके परिवार वालों को बुलाया गया। पुष्पा जब अपने छोटे भाई की शादी में पहुँची तब उसकी भाभी ने उसकी तरफ मुँह सिकोड़ते हुए कहा, अरे दीदी कम से कम आज के दिन तो बढ़िया महंगी सी साड़ी पहन आती। आजकल तो एक से एक लेटेस्ट डिज़ाइन की साड़ियाँ मिलती हैं। और ये क्या जीजू को तुमने जोकर की तरह कपड़े पहना रखे हैं, लगता है शादी का कोट है जो छोटा हो गया है। भाभी की बातें सुनकर लगा जैसे वह पुष्पा की गरीब होने का मजाक बना रही हैं। रागिनी ने अपनी ननद और नंदोई की इंसल्ट करने में कोई कमी नहीं छोड़ी। फिर दिखावे के लिए बोली, अरे दीदी मेरी बातों का बुरा मत मानना। यह शब्द सुनकर उसके अंतर मन में एक जंग छिड़ी रहती कि क्या इस शादी में मुझे इसलिए बुलाया कि मेरी इंसल्ट कर सकें, हमारा मजाक उड़ा सकें। आखिर क्या हक है भाभी को सभी के सामने हमारा मजाक बनाने का। पुष्पा के चेहरे पर गुस्सा साफ झलक रहा था। वह अपनी भाभी को जवाब देना चाहती थी, लेकिन पति राजेश ने उसका हाथ पकड़कर उसे इशारों में मना कर दिया। पुष्पा अंदर ही अंदर गुस्से को पी गई और शादी में आए हुए रिश्तेदारों से मिलने लगी। आस पड़ोस के लोगों ने पुष्पा से पूछा कि अरे पुष्पा तुम्हारी शादी क्या हुई, तुम तो मायके का रास्ता ही भूल गई। अरे कभी कभी तो आ जाया करो अपने भैया भाभी से मिलने। तेरी भाभी बेचारी यही कहती रहती है कि पुष्पा दीदी को हम तीज त्योहार पर फ़ोन करते हैं आने के लिए, लेकिन कभी आती ही नहीं है। पड़ोसन की बात सुनकर पुष्पा ने कहा, आया वहीं जाता है जहां मान सम्मान हो। बिन बुलाए आकर अपनी बेइज्जती कराने से अच्छा है अपने घर पर ही रहूं। कभी भाभी ने फ़ोन किया होता तो ज़रूर आती।
लेकिन शादी बाद मेरे अपनों ने ऐसा पल्ला झाड़ा कि जैसे हम उनके कुछ लगते ही नहीं हैं। आज शादी में बुलाया तो चली आई, वरना नहीं आती। पुष्पा ने सीधे मुंह पर सच बोलते हुए कहा। तभी वहां रागिनी भाभी आ गईं और पुष्पा को एक बैग देते हुए कहा कि दीदी, आप इस बैग का ध्यान रखना। इस बैग में कुछ कीमती सामान व नोटों की गड्डी है, जरा अच्छे से ध्यान रखना। पुष्पा ने मना किया कि मुझसे इस बैग की देखभाल नहीं होगी, लेकिन रागिनी ने ज़बरदस्ती पुष्पा के ऊपर बैग की जिम्मेदारी सौंप दी। बैग का ध्यान रखने के लिए पुष्पा उस बैग को एक जगह लेकर बैठ गई। पति राजेश मेहमानों से मिलने व शादी के कुछ काम में व्यस्त हो गए। पुष्पा अपनी जिम्मेदारी बड़ी शिद्दत से निभा रही थी। शादी के दिन ही सगाई का प्रोग्राम रखा गया था। पहले सगाई फिर शादी। पंडित जी ने दूल्हे दुल्हन को एक दूसरे को अंगूठी पहनाने को कहा। तभी रागिनी पुष्पा के पास गई और बैग में से अंगूठी निकालने लगी तो उस बैग में दुल्हन की अंगूठी नहीं थी। अंगूठी न मिलने पर रागिनी ने पुष्पा से कहा, दीदी, इस बैग में से सोने की अंगूठी गायब है, कहीं आपने तो नहीं चुरा ली। रागिनी ने अपने पति मनोज को बुलाया और कहा, देखो जी, मैंने अंगूठी इसी बैग में रखी थी और यह बैग मैंने दीदी को संभालने के लिए दिया था। अब सोने की अंगूठी इस बैग में नहीं है। अंगूठी चोरी होने की खबर आग की तरह फैल गई। सभी लोगों की निगाहें पुष्पा पर ही टिकी हुई थी, जैसे अंगूठी पुष्पा ने चुराई हो। पुष्पा ने कहा, भाभी, आपने मुझे बैग जैसे दिया मैंने उसी तरह से रखा। मैंने इसे नहीं छेड़ा और नहीं खोल कर देखा। मैंने अंगूठी की चोरी नहीं की है। सच में मैंने अंगूठी नहीं चुराई। आप लोग ठीक से देखेंगी, अंगूठी बैग में ही होगी। पुष्पा ने कहा, मैंने बैग को खूब अच्छे से देख लिया, इसमें अंगूठी नहीं है। अब वहाँ इकट्ठे लोग तरह तरह की बातें बनाने लगे कि इसे शर्म नहीं आई, अपने ही भाई के घर में चोरी करते हुए। लगता है दीदी ने अंगूठी नंदोई जी को देकर घर भेज दिया या फिर उस अंगूठी को छिपाने गए हैं। तभी नंदोई जी नज़र नहीं आ रहे। रागिनी ने नज़र घुमाते हुए कहा, सच कह रही हूँ भाभी, मैंने चोरी नहीं की। मैं गरीब ज़रूर हूँ लेकिन चोर नहीं। आखिर आप मुझ पर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर साबित क्या करना चाहती हो? आप सब मेरा यकीन कीजिए, मैंने चोरी नहीं की। पुष्पा चीख चीख कर कह रही थी, मैं चोर नहीं हूँ। पुष्पा की आवाज़ सुनकर उसका पति आया जो इस वृत्तांत से अनजान था। मनोज अपने ही जीजा की तलाशी लेने लगा, लेकिन कुछ नहीं मिला। आखिर अंगूठी गई तो गई कहाँ? तभी रागिनी की बहन जो ब्यूटी पार्लर तैयार होने गई थी, वह पार्लर से लौटी और गार्डन में भीड़ इकट्ठा देख झट से वहां आई। क्या हुआ है यहाँ? आखिर यहाँ इतनी भीड़ क्यों है? रागिनी की बहन नेहा ने सवाल किया। तभी रागिनी ने कहा, क्या बताऊं, मैंने अपनी ननद को बैग संभालने को दिया, उसमें सोने की अंगूठी थी। सोने की अंगूठी देख ननद रानी का मन फिर गया। उन्होंने बैग में से अंगूठी चोरी कर ली और झूठ बोल रही हैं कि चोरी नहीं की। तभी नेहा बोली, अरे जिज्जी, वो सोने की अंगूठी तो आपने मुझे रखने के लिए दी थी, आप शायद भूल गई हो। मैं जब पार्लर जा रही थी तब आपने ही कहा था।
कि नोटों की गड्डी के साथ यह सोने की अंगूठी रखना ठीक नहीं होगा, कभी पैसे निकालते वक्त गिर गई तो आफत आ जाएगी, इसलिए आपने वह अंगूठी मुझे रखने के लिए दे दी। मैं अभी लेकर आई अंगूठी, नेहा ने कहा। अब सभी के सामने सब कुछ साफ था। रागिनी और मनोज का सिर सभी के सामने झुका हुआ था। दोनों पुष्पा और राजेश के आगे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने लगे, हमें माफ़ कर दो, बिन सोचे समझे आप लोगों को हमने गलत समझा। लेकिन पुष्पा के अंतर्मन में गुस्से और अपमान का ज्वालामुखी फूट रहा था। उसने सीधे मुंह कहा, तुम लोगों को हमारा अपमान करना था जो तुमने कर दिया। अब माफ़ी मांगकर क्यों अपने आप को शर्मिंदा कर रहे हो? मैंने कितनी बार कहा कि मैंने चोरी नहीं की, लेकिन मेरी तुमने एक नहीं सुनी। मेरे साथ साथ मेरे पति के ऊपर भी इल्ज़ाम लगा दिया। मैं ना तो अपना अपमान सहन कर सकती हूँ और ना ही मेरे पति का। जब तक सहन करने की हिम्मत थी करती रही, लेकिन अब बात मेरे और मेरे पति के आत्मसम्मान की है तो मैं आज से इस घर से रिश्ता तोड़ती हूँ, जहाँ रिश्तों का कोई मोल नहीं। मुझे ऐसे मायके की ज़रूरत नहीं। मुझे कभी अपने भाई से यह उम्मीद नहीं थी कि वो भी मुझे चोर समझने लगेगा, लेकिन समझ आ गया, जब लोगों की आंखों पर दौलत का अहंकार छाया रहता है तब उन्हें हर गरीब व्यक्ति चोर ही नजर आता है। पुष्पा ने वो अपनी सारी भड़ास निकाल दी। क्योंकि पुष्पा की हालत उस वक्त ऐसी थी, काटो तो खून नहीं। पुष्पा अपने भाई भाभी से रिश्ता तोड़कर वहां से चली गई। रागिनी और मनोज माफ़ी मांगते ही रह गए, लेकिन पुष्पा ने उन्हें कभी माफ़ नहीं किया, क्योंकि उस दिन पुष्पा के आत्मसम्मान को ठेस लगी थी। वहां मौजूद लोग रागिनी को ही दोष देने लगे कि तुम्हें पहले सभी से पूछताछ करनी चाहिए थी और किसी कमरे में ले जाकर फिर पुष्पा से पूछती, ऐसे सभी के सामने पूछना गलत था। पुष्पा की बात पर एक विश्वास तो करती। सच में रागिनी ने पुष्पा के साथ बहुत बुरा किया। जब भी पुष्पा को यह बातें याद आती हैं, आज भी उसके अंतर्मन में एक जंग छिड़ी रहती है कि आखिर क्यों मेरे अपनों ने मेरे साथ ऐसा किया। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।